अस्सलाम वालेकुम, welcome to beautywithknowledge. I hope you are all well and doing great. Thank you so much जी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और वीडियोस को लाइक करने के लिए। आज मैं एक ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो आपने बहुत कम जगहों पे देखी होगी और इनफैक्ट ऐसी रेमेडी तो बहुत ही कम लोगों ने शेयर की होगी। तो जी इस रेमेडी के इस्तेमाल से हम अपनी स्किन को विटामिन ए प्रोवाइड कर सकते हैं, जिसकी वजह से हमारी स्किन का टेक्सचर बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाता है। मोस्टली बहुत सारे ऐसे एक्सपेंसिव किस्म के सीरम्स मौजूद हैं जो कि बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं और उनका जो रिज़ल्ट होता है वो भी इतना नहीं होता जितना हम चार्ज कर चुके होते हैं। बहुत सारी ख़वातीन चाहती हैं कि उनकी स्किन रिंकल फ्री रहे, उनकी स्किन के ऊपर ग्लो बना रहे, उनकी स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा सॉफ्टनिंग रहे और जो एजिंग साइन है वो डिले हो जाए। तो अपने एजिंग साइंस को डिले करने के लिए आप इस रेमेडी को अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई करके अपनी स्किन को स्मूथ बना सकती हैं, अपने स्किन के टेक्सचर को इम्प्रूव कर सकती हैं और अपने कोलेजन को बूस्ट कर सकती हैं। ज़बरदस्त किस्म का ये रेमेडी बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट करती है, ना सिर्फ स्किन को सॉफ्ट बनाती है, स्मूथ बनाती है, हाइड्रेट करती है। जितनी ज़्यादा आपकी स्किन के अंदर से लस्टर ख़त्म हो गया ये उसको प्रोवाइड भी करती है और साथ ही साथ स्किन को बहुत ज़्यादा सिल्की टच दे देती है। सिल्की टच, स्मूथ टच और बेबी टच लेने के लिए स्किन के ऊपर आपने अप्लाई करना है ओकरा, यानी कि भिंडी। भिंडी घर में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है और आजकल तो सीज़न है। हमने करना क्या है, जब भी हमारे घर में भिंडी आए एक भिंडी हमने ले लेनी है। ladyfinger भी कहते हैं इसको, ओकरा भी बोलते हैं और इसको साथ साथ ladyfinger, ओकरा और साथ साथ भिंडी भी बोलते हैं। तो जी भिंडी को हम ले लेंगे और इसको हमने दो हिस्सों में काट लेना है। अच्छे तरीके से पहले इसको वॉश कर लेंगे ताकि इसके ऊपर जितने भी प्रिजर्वेटिव्स और जितने भी स्प्रेज वगैरह हैं वो इससे उतर जाएं। इसे अच्छे तरीके से धोने के बाद हम इसको करेंगे कट, और कट करने के बाद हम इसके ऊपर एक और इंग्रेडिएंट अप्लाई करेंगे ताकि हमारी स्किन के ऊपर जो glowing इफ़ेक्ट है वो ज़्यादा से ज़्यादा आ जाए। तो जी इसको कट करने के लिए हमें चाहिए होगा नाइफ़, और नाइफ़ जो है आपको पता है उसको हम काट लेंगे। और काटने के बाद हम इसके बीच में जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे वो भी बहुत ज़्यादा स्किन को शाइनिंग प्रोवाइड करता है, सॉफ्ट बनाता है, स्मूथ बनाता है, हाइड्रेट करता है और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा ब्राइटनिंग इफ़ेक्ट भी देता है। जब स्किन हाइड्रेट होती है, स्किन की पीएच लेवल बैलेंस होता है तो स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करती है, स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहती है, स्मूथ रहती है और बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस लगती है। तो जी ये हमने कट कर ली है और कट करने के बाद हम इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे इस दो से तीन दफ़ा ताकि जो इसके जूसेस हैं वो निकल आएँ। और ये जूसेस बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं हमारी स्किन के लिए, हमारे हेयर्स के लिए। इसके साथ साथ जी ये हमारे इंटरनल ऑर्गन्स के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। भिंडी पका के खाने में तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती ही है, लेकिन उसके साथ साथ अगर आप इसको रॉ यूज़ करते हैं तो भी बहुत ज़्यादा इसका अच्छा इफ़ेक्ट आता है हेल्थ के ऊपर भी और साथ ही साथ हमारी एक्सटर्नल बॉडी यानी कि हेयर्स के ऊपर, हमारे स्किन के ऊपर और हमारे नेल्स के ऊपर। तो जी हमने इसको कट कर लिया है और कट करने के बाद हमने इसके ऊपर जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट अप्लाई करना है वो है जी ज़बरदस्त किस्म का आम हमारे किचन में अवेलेबल होता है, आसानी के साथ लोगों के घरों में मौजूद होता है। ये है जी हनी और ये ज़बरदस्त किस्म का छोटी मक्खी का शहद है मेरे पास, यानी कि स्मॉल भी ये हनी है और आपके पास जो भी हो आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो जी इसको हमने क्या करना है, इसको थोड़ा सा हम लेंगे हनी को और इसको अप्लाई करेंगे हम ladyfinger के ऊपर। बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी यानी कि हाफ़ टी स्पून के करीब लेंगे और ये जो जूसेस हमने निकाले हैं इसके साथ ही हम इसको अप्लाई कर देंगे। तो जी ये दोनों चीज़ें जब ऐड हो जाएंगी, मिक्स हो जाएंगी, तो इन दोनों चीज़ों को हम अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई करेंगे। आप इन दोनों चीज़ों का पेस्ट भी बना के अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि पहले ओकरा को ब्लेंड कर लें और उसके बीच में हनी ऐड करके अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई कर लें, तो स्किन के ऊपर बहुत अच्छा इसका इफ़ेक्ट आ जाएगा। लेकिन ये बहुत आसान तरीका है कि फ़ौरन हमने कट की, थोड़ा सा इसको प्रेस किया और उसके बाद अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई कर लिया। तो जी ये इस तरीके से आप अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई करें, ये बहुत आसानी के साथ लग जाती है और बहुत इसके जूसेस जो है आसानी से निकल आते हैं। बहुत कम क्वांटिटी होती है लेकिन इसका इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा होता है, बहुत अच्छा इफ़ेक्ट आता है स्किन को हाइड्रेट करने में, लाइटनिंग, ब्राइटनिंग, whitening इफ़ेक्ट देने के साथ साथ जितने भी wrinkles हैं उनको रिड्यूस करने में। रेगुलर बेसिस पे आप इसको अप्लाई करें तो आप देखिए आपकी फाइन लाइंस, आपके wrinkles, आपको जितने भी एजिंग प्रॉब्लम आ रहे हैं वो इससे ख़त्म हो जाएंगे और अगर आप इसको बिफोर एजिंग यूज़ करती हैं तो वो डिले हो जाएंगे। तो जी ये लें, ये आसानी के साथ स्किन के ऊपर इसको इस तरीके से मसाज कर देना है। सिर्फ एक से दो सेकंड लगेंगे कि ये आसानी के साथ स्प्रेड हो जाएगी। उसके बाद हमने इसको दो से तीन मिनट तक स्टे देना है और थोड़ा सा हमने पानी लेना है। पानी हम इसके बीच में ऐड करेंगे ताकि इसका जो लिक्विड पेस्ट है वो पूरा हमारा स्प्रेड हो सके। तो इस तरीके से जी ये मैंने अप्लाई कर ली है और बहुत अच्छा इसका इफ़ेक्ट आएगा। रेगुलर बेसिस पे जो लोग यूज़ करेंगे तो वो देखेंगे कि कितनी ज़बरदस्त किस्म की उनकी स्किन हो गई है और कितना अच्छा इफ़ेक्ट आया है स्किन के ऊपर। ये ladyfinger का मास्क जो है वो बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है और उसके साथ साथ जी स्किन को भी बहुत ज़्यादा ग्लो प्रोवाइड करता है। ये मैंने इस तरीके से अप्लाई कर लिया है और अप्लाई करने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा पानी लूँगी और पानी लगा के मैं आपको दिखाऊंगी कि इसका आपने मसाज कैसे करना है। वो ख़वातीन जिनके स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट्स होते हैं वो भी इसे रिड्यूस हो जाएंगे। विटामिन ए से फुल होती है ladyfinger और विटामिन ए आपको पता है रेटिनॉल का काम करता है। जैसे कि डिफरेंट किस्म के सीरम्स हम देखते हैं मार्केट में अवेलेबल हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, लेकिन घर में रहते हुए आप इस तरीके से विटामिन ए अपनी स्किन को प्रोवाइड कर सकते हैं, जिससे ना सिर्फ स्किन अच्छी रहेगी बल्कि हमारे हेयर्स भी बहुत ज़्यादा अच्छे रहते हैं। ये जी मैंने आपके सामने अप्लाई कर ली है और अब मैं थोड़ा सा पानी लूँगी और पानी के साथ इसको अच्छे तरीके से मसाज करूँगी।
ये देखें, इस तरीके से आप मसाज करेंगे तो ये थोड़ा सा स्टिकी होगा, तो हम इसके बीच में ऐड कर लेंगे जी पानी थोड़ा सा, ताकि ये आसानी के साथ स्प्रेड हो सके। तो थोड़ा सा पानी लेना है, ज़्यादा पानी नहीं लेना, ताकि आसानी के साथ जो है हम इसको मसाज कर सकें। आप इसको डेली बेसिस पे भी यूज़ कर सकती हैं, आप अपनी पूरी बॉडी पे भी यूज़ कर सकती हैं, आप इसको अपने नेक पे भी यूज़ कर सकते हैं और ख़ास तौर पे जहाँ से आपको पिगमेंटेशन को रिड्यूस करना है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकती हैं। देखिए जी, थोड़ा सा पानी मैं इसके ऊपर ऐड करूँगी ये, और इसके साथ साथ आप देखें अब ये आसानी के साथ ना सिर्फ अप्लाई हो रहा है बल्कि ये देखिए इसकी लेस भी बन रही है। तो जी इस लेस को हमने अपनी स्किन के ऊपर और अपने अच्छे तरीके से जहाँ जहाँ पे हमें ज़रूरत है इसको अप्लाई करना है। और ये जेल जो है बहुत अच्छा मॉइस्चर का काम करता है, हमारी स्किन के मॉइस्चर को ना सिर्फ प्रोटेक्ट करता है बल्कि बहुत ज़्यादा प्रोवाइड भी करता है। इस तरीके से इसको मसाज कर लेना है और मसाज करने के बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए स्टे देंगे। उसके बाद हम इसको करेंगे वॉश आउट और देखिएगा नीचे से कितनी ज़बरदस्त किस्म की सॉफ्ट स्किन निकलती है कि आपको बाद में कोई मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप मॉइस्चर अप्लाई कर लेंगे तो आपको उसके डबल रिजल्ट मिल जाएंगे। ये देखिए इस तरह की स्टिकीनेस आ रही है स्किन के ऊपर। थोड़ी देर इसको लगा रहने दें तकरीबन पाँच मिनट तक और उसके बाद आप इसको वॉश कर लें तो स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोई हो जाएगी, हाइड्रेट हो जाएगी और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। तो जी ये देखें, ये मैंने कर ली है वॉश और वॉश करने के बाद स्किन बहुत ज़्यादा बेबी सॉफ्ट हो गई है और स्किन का टेक्सचर बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो गया। जितनी ड्राइनेस थी, डलनेस थी, वो सब की सब यहाँ से रिड्यूस हो गई है। बहुत आसानी के साथ और बहुत ही क्विक रिज़ल्ट देने वाला ये मास्क है। इस फेस पैक को आप बना के लगा सकते हैं, आप इसको ब्लेंड भी करके यूज़ कर सकते हैं और आप इसको एज इट इज़ भी यूज़ कर सकते हैं। तो जी ये ज़बरदस्त किस्म का विटामिन ए से फुल मैंने मास्क आपके साथ शेयर किया है, इसको ज़रूर अप्लाई कीजिएगा और देखिएगा इसके कितने अच्छे आपको रिज़ल्ट मिलेंगे। तो जी ये था मेरा आज का व्लॉग, आई होप आपको पसंद आया होगा। इसका फीडबैक कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़।